Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं advantage and disadvantage of software engineering. इससे पहले भी मैंने software engineering के काफ़ी सारे टॉपिक कवर किए हैं जो आपको software engineering की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे on the YouTube channel, and also end में उसका जो है लिंक मैं आपको प्रोवाइड करूँगी, प्लस आई बटन पर भी। So now let us start. सबसे पहले advantage of the software engineering. Number one है high demand, number two growth opportunity, number three good pay, and the number four flexible scheduling, number five increased employment possibilities, and the number six is business opportunities. ये सारे पॉइंट्स हम अब डिटेल में पढ़ने वाले हैं। नंबर वन हमारे पास आती है हाई डिमांड। जो हमारे पास सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं उनकी बहुत ज़्यादा डिमांड होती है। ऑलमोस्ट हर इंडस्ट्री में कोई ना कोई सॉफ्टवेयर चाहिए और उसे रन करने के लिए हमारे पास इंजीनियर्स होने चाहिए जो उसे क्रिएट कर सकें, और वो होते हैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स। तो जो सॉफ्टवेयर डेवलपर हैं उनकी मार्केट में जो है हाईली इंक्रीजिंग डिमांड है इन the world, पूरे के पूरे वर्ल्ड में, not in a specific country, पूरे के पूरे वर्ल्ड में सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स की डिमांड रहती है। और ये जो है एक लॉन्ग टर्म वर्किंग जॉब है, इसका करियर बहुत ही बेस्ट है और जो डेवलपर बनना है सॉफ्टवेयर का वो एक गुड ऑप्शन है आज की यूथ के लिए। नेक्स्ट हमारे पास आता है ग्रोथ अपॉर्चुनिटी। हम ये देख सकते हैं कि काफ़ी सारी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं software engineering में। यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं है, कोई लेवल नहीं है, हम कॉन्टीन्यूसली यहाँ पर ग्रो कर सकते हैं। जो टेक्नोलॉजी है वो डेवलप हो रही हैं, सो उनको मैनेज करने के लिए भी हमें अच्छे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स चाहिए। हमें आज की टेक्नोलॉजी में कुछ ना कुछ न्यू चाहिए, हमेशा जो है कुछ ना कुछ न्यू आता रहता है, कुछ ना कुछ चेंजेस होती रहती है। तो उसके लिए अगर हमारे पास वेल एंड गुड एक्सपीरियंस्ड जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर होंगे तभी हमारी टेक्नोलॉजी पे वो बेस्ट वर्क कर सकेंगे। तो इसकी ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है वो एक तरह से बहुत ही ज़्यादा बेस्ट हमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट एडवांटेज हमारे पास आता है गुड पे। ऑलमोस्ट वैसे तो सभी जो इंडस्ट्री हैं वो एक अच्छा पैकेज जो है इंजीनियर को प्रोवाइड करते हैं, लेकिन जो software engineering लाइन है उसमें बहुत ही अच्छा पैकेज देखने को मिलता है। जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है वो कुछ ना कुछ हमेशा न्यू लर्न करते रहते हैं और वहाँ से जो है उनकी सैलरी का स्केल वो जो है वो बहुत ही ज़्यादा हाई होता है। वो एक तरह से गुड पे जो है हमें प्रोवाइड करती है। इस स्किल में जाने के बाद आपको पैकेज बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं कोडिंग, कोडिंग के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, आपको एक वास्ट लेवल की कोडिंग आनी चाहिए, डेवलपमेंट में बहुत अच्छा इंटरेस्ट होना चाहिए, तभी जाके आपको एक बेस्ट सैलरी अपॉर्चुनिटी जो है वो देखने को मिलती है।
नेक्स्ट हमारे पास आता है फ्लेक्सिबल शेड्यूलिंग। जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं उनके पास जो है एक बहुत अच्छा ऑप्शन है कि वो जो अपना काम है वो फ्रॉम होम कर सकते हैं, जो आजकल चल रहा है वर्क फ्रॉम होम। तो ये अपॉर्चुनिटी जो है बहुत अच्छी मिलती है सॉफ्टवेयर इंजीनियर को, क्योंकि उन्हें ज़रूरी नहीं है कि ऑफिस में फ़िज़िकली प्रेजेंट होना है। उनके पास अपना अच्छा खासा सॉफ्टवेयर हो, उस पर वो वर्क कर रहे हैं, कोडिंग कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो लॉन्ग डिस्टेंस से जो है अपना काम कंप्लीट कर सकते हैं। और इससे क्या बेनिफिट होता है कि आप अपनी फैमिली को ज़्यादा टाइम दे सकते हैं। मतलब एक आने जाने का जो रूटीन है, शेड्यूल है, वो कहीं ना कहीं मिनिमाइज़ हो रहा है और आप अपनी फैमिली के पास ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड कर सकते हैं और किसी भी टाइम अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट कर सकते हैं। नेक्स्ट एडवांटेज हमारे पास आता है इंक्रीज्ड एम्प्लॉयमेंट पॉसिबिलिटी। एम्प्लॉयमेंट कैसे इंक्रीज़ होगी? जैसे आज के टाइम में कोई भी सेक्टर हो, बैंकिंग हो, हेल्थ केयर हो, कॉमर्स हो, एंटरटेनमेंट हो, हर जगह जो है सॉफ्टवेयर इंजीनियर की रिक्वायरमेंट है। उनके पास अपना सॉफ्टवेयर होता है, उसमें वर्क करने के लिए, उसकी सेटिंग में, अपडेशन में, मतलब कोई भी काम हो उसके लिए उन्हें पर्टिकुलर एक इंजीनियर चाहिए कि वो अपने सॉफ्टवेयर को अप टू डेट रख सकें, उसमें जो हैं ताकि उनके एम्प्लॉय अच्छे से वर्क कर सकें। तो हैंडलिंग के लिए एक इंजीनियर हर कंपनी को, हर इंडस्ट्री को नीड होती है। तो यहाँ से क्या है, इंक्रीज़ होती है एम्प्लॉयमेंट पॉसिबिलिटी। नेक्स्ट एडवांटेज हमारे पास आता है बिजनेस अपॉर्चुनिटी। जो करियर अपॉर्चुनिटी है इसकी, वो उसकी कोई बाउंड्री ही नहीं है जोग्राफिकली। आप एक कंट्री से दूसरी कंट्री या कहीं पे भी जो है सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है पूरे वर्ल्ड में। जो इंजीनियर हैं उनको एक अच्छी जो कंट्रीज़ हैं वो भी हायर करती हैं, जैसे यूएसए है, जर्मनी है, नीदरलैंड है, कनाडा है, फ्रांस है। ये सभी जो कंट्रीज़ हैं किसी भी कंट्री से जो है अपने पास इंजीनियर बुलाती हैं, अपना जो है उन्हें अच्छा पैकेज प्रोवाइड करती हैं। तो यहाँ से क्या है, जो बिज़नेस अपॉर्चुनिटी है वो बहुत अच्छी है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। तो एक जगह से दूसरी जगह जो है हमारे इंजीनियर्स वर्क कर रहे हैं, वहाँ से उन्हें अच्छी स्किल्स और अच्छा बिजनेस आइडियाज़ भी जो है वो देख आते हैं। Now the disadvantage of the software engineering. जैसे कि हर चीज़ के एडवांटेज होते हैं तो डिसएडवांटेज भी होते हैं। तो software engineering के डिसएडवांटेज कौन से हैं? नंबर वन है health issue due to prolonged sitting, number two है tight project deadline, number three है सिक्योरिटी इशू, नंबर फोर है periodical update in technology, number five है not enough assistance and the number six हमारे पास है प्राइस इशू। ये कुछ डिसएडवांटेज है जो अब हम डिटेल में पढ़ेंगे। डिसएडवांटेज को पढ़ने से पहले please like the video, put the comment and subscribe the channel.
सो द फर्स्ट disadvantage हमारे पास है health issue due to prolonged sitting. जैसे कि आपको पता है software engineering में कोडिंग का काम होता है, डेस्क पर बैठ के करने का कुछ काम होता है, तो ऑब्वियसली बात है इतनी देर तक अगर हम बैठेंगे लॉन्ग टाइम तक तो वो कहीं ना कहीं हमारे हेल्थ को जो है साइड इफ़ेक्ट दे रही है, कुछ ना कुछ हमें हेल्थ इशू ज़रूर होंगे इस तरह से। तो हमारे पास ज़्यादा देर तक बैठने की वजह से बैक पेन और पुअर सिटिंग पोस्चर या फिर वेट गेन जैसी प्रॉब्लम्स जो है वो देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है डिसएडवांटेज टाइट प्रोजेक्ट डेडलाइन। जो हमारे पास सॉफ्टवेयर इंजीनियर होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करते हैं। कैसे? कि उन्हें एक पर्टिकुलर टाइम में कोई ना कोई मीटिंग अटेंड करनी पड़ती है, अपने प्रोजेक्ट को दिखाना पड़ता है, एक्सप्लेन करना पड़ता है, तो ये एक तरह से उनके लिए स्ट्रेसफुल होता है। अब एक इंसान है वो सिंगल एक जगह बैठकर अपना प्रोजेक्ट तैयार कर रहा है और एक मीटिंग में अपना प्रोजेक्ट कर रहा है, मीटिंग में डिफरेंट, जैसे हमारे पास कोई भी मीटिंग है उसमें डिफरेंट पीपल्स हैं, हर किसी का अपना अलग आइडिया होगा, तो एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पर जो इंसान अच्छे से काम कर सकता था डिफरेंट आइडिया के साथ उसे थोड़ी सी हैज वो स्ट्रेसफुल हो जाता है उसके लिए उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना पा कर पाना इन अ पर्टिकुलर टाइम। वैसे तो कोई भी इंजीनियर अपना काम अपने अकॉर्डिंग कर लेता, अब पर्टिकुलर उसे एक डेडलाइन दे दी गई कि इस टाइम तक आपको प्रोजेक्ट करना, प्लस उसे मल्टीपल पीपल्स दे दिए गए जिनके और उसको आइडियाज़ लेने हैं और अपने प्रोजेक्ट पे वर्क करना है, तो ये बहुत ही ज़्यादा एक बड़ा डिसएडवांटेज हो जाता है सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के लिए। नेक्स्ट डिसएडवांटेज हमारे पास आता है सिक्योरिटी इशू। जैसे कि जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है उनका काम ज़्यादातर कंप्यूटर से रिलेटेड होगा, तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पर हैकिंग का ख़तरा भी ज़्यादा होगा, उनका जो डाटा है वो चोरी भी हो सकता है, तो ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज हो जाता है software engineering के अंदर। हमें कुछ प्रिकॉशंस रखने पड़ते हैं अपने डाटा को सिक्योर रखने के लिए, उनके ऊपर कुछ एंटीवायरस या और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनसे हम अपने डाटा को सिक्योर कर सकें। हमें जो अपनी एप्लीकेशंस है वो अप टू डेट रखनी पड़ती हैं, कॉन्टीन्यूसली उन्हें अपडेट करना पड़ता है ताकि जो हमारा डाटा है वो सिक्योर रह सके, वो किसी हैकर के कांटेक्ट में ना आ सके। तो ये एक मेजर सिक्योरिटी इशू जो है वो डिसएडवांटेज होता है सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के पास। नेक्स्ट डिसएडवांटेज हमारे पास आता है पीरियोडिकली अपडेट इन टेक्नोलॉजी। अब टेक्नोलॉजी है वो बार बार चेंज होती रहती है और सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स को किसी भी इंडस्ट्री में टेक्नोलॉजी के साथ काम करना है तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है न्यू न्यू प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना, किसी पर्टिकुलर न्यू टूल के साथ काम करना, इतना टफ कंपटीशन होना।
तो ये कहीं ना कहीं एक डिसएडवांटेज है। उनको बार बार कॉन्टीन्यूसली कोई particular language, new coding, new language, new knowledge और आजकल मार्केट में ट्रेंड में क्या है, ये सब उनको ध्यान रखना पड़ता है, अप टू डेट रहना पड़ता है। ये नहीं कि उन्होंने एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखी और पूरी ज़िंदगी उस पर काम किया, नहीं, उनको अप टू डेट रहना पड़ता है, हर चीज़ को नए तरीके से सीखना पड़ता है, नए टूल्स को यूज़ करना पड़ता है। तो ये भी एक डिसएडवांटेज होता है सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के लिए। नेक्स्ट डिसएडवांटेज हमारे पास आता है नॉट इनफ असिस्टेंस। जो हमारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं वो क्या देखते हैं कि उनके पास इनसफिशिएंट अमाउंट ऑफ मेंटरिंग होता है, रिसोर्सेज उनके पास कम होता है, सपोर्ट किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से कम होता है, तो उनका जो प्रोफेशनल वर्क है उसके लिए एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है। वो अगर नई चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने के लिए उनके पास अगर इनफ अमाउंट नहीं होगा, इनफ सोर्सेज नहीं होंगे, तो अपडेशन के लिए, न्यू टेक्निक्स को सीखने के लिए उनके पास दिक्कत आएगी। उनके पास अगर सॉफ्टवेयर अच्छे नहीं होंगे तो भी दिक्कत आएगी। तो एक ग्रोथ अपॉर्चुनिटी उनकी कम हो जाती है, लर्निंग कैपेबिलिटी कम हो जाती है because of not enough assistance, मतलब जितनी की ज़रूरत है उतनी चीज़ें उनके पास नहीं हो पाती। नेक्स्ट डिसएडवांटेज हमारे पास आता है प्राइस इशू। जो सॉफ्टवेयर को हम सॉफ्टवेयर सिस्टम को डेवलप करते हैं और उसे अप टू डेट रखते हैं, उसकी जो कॉस्ट है वो थोड़ी एक्सपेंसिव होती है। हमें न्यू सॉफ्टवेयर लेने पड़ते हैं जो काफ़ी कॉस्टली होते हैं। Hardware, software licence, development tools और उन्हें मेंटेन करने के लिए और भी जो कंपोनेंट्स हैं जो हमारे प्रोजेक्ट में यूज़ होते हैं उनका भी जो बजट है वो हाई रहता है, उनके भी प्राइस एक्सपेंसिव होते हैं। बजट को मैनेज करना और जितना भी सामान हम यूज़ कर रहे हैं उसकी कॉस्ट को देखना, ये सब क्या है, प्रोजेक्ट के ऊपर उनका प्राइस जो है वो इफ़ेक्ट डालता है और ये एक तरह से एक डिसएडवांटेज है of the software engineering. Okay, आज की क्लास में सिर्फ यही था। Thank you so much. Please like the video and subscribe the channel. Hope so आपको पूरी video advantage and disadvantage of the software engineering अच्छे से क्लियर हो गए होंगे और आप अपने एग्जाम में अच्छा सा आंसर दे के आएंगे।